हेलो दोस्तों sk medical चैनल में आपका स्वागत है। यह वीडियो केवल दवाइयों की जानकारी के लिए है। दवाइयाँ हमेशा डॉक्टर के परामर्श पर ही लेना चाहिए। आज मैं लेकर आया हूँ कैप्सूल ऑट्रिन। मेडिसिन की पूरी जानकारी के लिए वीडियो को एंड तक देखें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें। साथ ही वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर करें। यह है फाइजर लिमिटेड कंपनी की है। कंपोजिशन की बात करें तो इसमें साइनोकोबालामिन विटामिन बी ट्वेल्व पंद्रह माइक्रोग्राम होता है। फेरस फ्यूमरेट तीन सौ एम जी होता है। folic acid एक पॉइंट पाँच एम जी होता है। एक्शन की बात करें तो इसमें ऑट्रिन कैप्सूल न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट्स के ग्रुप से बिलोंग करती है। यह तीन सप्लीमेंट्स का कॉम्बिनेशन दवाई है। साइनोकोबालामिन सेल्स के प्रोडक्शन, प्रोटीन और टिश्यू सिंथेसिस और ग्रोथ के लिए आवश्यक है। फेरस फ्यूमरेट एक आयरन सोर्स है जो पूरे शरीर में ऑक्सीजन के ट्रांसपोर्टेशन में हेल्प करता है और आरबीसी का प्रोडक्शन करता है। folic acid विभिन्न शारीरिक कार्यों के लिए आवश्यक है, जैसे आरबीसी का production, growth and development. Use की बात करें तो ऑट्रिन कैप्सूल का उपयोग आयरन की कमी, बी ट्वेल्व की कमी, माल न्यूट्रिशन, एनीमिया, folic acid की कमी जैसे पोषक तत्वों की कमी के इलाज और रोकथाम के लिए किया जाता है। न्यूट्रिशन की कमी तब होती है जब बॉडी भोजन से पर्याप्त पोषक तत्व अवशोषित या प्राप्त नहीं करता है। विटामिन और मिनरल शरीर के विकास और बीमारी की रोकथाम के लिए आवश्यक है। डोज की बात करें तो ऑट्रिन कैप्सूल दिन में एक बार खाना खाने के बाद में लिया जाना चाहिए। ड्यूरेशन की बात करें तो डॉक्टर के बताए अनुसार कोर्स को पूरा लेना चाहिए। बचाव की बात करें तो कैप्सूल का उपयोग केवल डॉक्टर की सलाह पर ही लेना चाहिए। अगर किसी मरीज को कैप्सूल से एलर्जी है तो उसे ना दें। एल्कोहल के साथ कैप्सूल का यूज़ ना करें। Heart, kidney, pregnant women, breast feeding mothers को डॉक्टर की सलाह पर ही लेना चाहिए। प्राइस की बात करें तो ऑट्रिन तीस कैप्सूल का पत्ता एक सौ चौंसठ रुपये उन्यासी पैसे का मार्केट में मिल जाएगा। साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो कैप्सूल ऑट्रिन के नॉर्मली कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं दिखते, लेकिन कॉमनली कुछ साइड इफ़ेक्ट्स जैसे कि जी मचलाना, उल्टी होना, कब्जी, दस्त, स्किन रैशेज आदि हो सकते हैं। अगर किसी को ये साइड इफ़ेक्ट्स बढ़ते हैं तो तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। धन्यवाद।